हेलो एवरीवन, मेरा नाम है आनंद मेहता और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Alok Industries के बारे में। दस परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी बनी है आज के दिन है और फाइनेंशियली जो इसके फंडामेंटल्स है वो हम जानेंगे कि क्या रीजन से क्यों इतना तेज़ी आई स्टॉक में और क्या अभी हमें इसमें बाइंग करना चाहिए कि नहीं चाहिए, या फिर ये जो तेज़ी है वो लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से ठीक है, चीज़ें ठीक हुई कंपनी में, या फिर ये ट्रैप है। वीडियो में जानेंगे सब कुछ, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन भी हिट कीजिए, क्योंकि फ्यूचर में ऐसे बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो गाइस, यहाँ मैं आपको अपना स्क्रीन शेयर किया हूँ Alok Industries का। आज के दिन अगर देखा जाए तो लगभग नाइन परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी है, नाइन पॉइंट नाइन थ्री, लगभग दस परसेंट की तेज़ी। जब मार्केट ये ओपन हुआ था चौदह रुपये पंद्रह पैसे पे ओपन हुआ था और अभी जो क्लोज हुआ है कह सकते हैं मार्केट के ऑल टाइम हाई पे क्लोज हुआ है। डे में जो ऑल टाइम हाई वहाँ पे क्लोज हुआ है और पंद्रह रुपये पचास पैसे पे, तो बड़ी तेज़ी है दस परसेंट की। और एक्चुअली यहाँ पे जैसे कि मूवमेंट देखने को मिल रहा है तो मूवमेंट से हम ये समझेंगे कि तेज़ी अभी रहेगी, तेज़ी अभी रहेगी। बट ये वीडियो में हम जानेंगे कि ये तेज़ी शॉर्ट टर्म के लिए है या फिर लॉन्ग टर्म के लिए। तो अगर पिछले पाँच दिनों की अगर मैं बात करूँ तो पिछले पाँच दिनों में लगभग ग्यारह परसेंट की यहाँ पे तेज़ी देखने को मिल रही है और एक महीने में यहाँ पे बात करूँ तो पंद्रह परसेंट सोलह परसेंट का लगभग। लेकिन छः महीने में चार्ट जो है वो गड़बड़ाया हुआ है। यहाँ पे लो जो बनाया था छः महीने में दस रुपये साठ पैसे का बनाया था और वहाँ पर मैंने बहुत सारे वीडियोज़ बनाए थे और आपको अपडेट किया था। अगर चीज़ें ठीक नहीं हुई तो ये स्टॉक सिंगल डिजिट का होता हुआ दिखाई देगा, लेकिन यहाँ पर सिंगल डिजिट का होता हुआ दिखाई नहीं दिया। दस रुपये दस रुपये साठ पैसे से ये स्टॉक ऊपर गया सीधा, यहाँ पे तेरह रुपये नब्बे पैसे का, चौदह रुपये पंद्रह पैसे का हाई बनाया, फिर नीचे आया ग्यारह रुपये के लेवल पे और फिर ये लो हाई बनाया लगभग चौदह रुपये पच्चीस पैसे के आसपास। लो यहाँ से फिर देखने को मिला बारह रुपये सत्तर पैसे के आसपास का। और ये स्टॉक अभी देखा जाए तो एक लेवल, एक रेजिस्टेंस को तोड़ रहा है और पंद्रह रुपये पचास पैसे का लेवल पे अभी ये ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहा है। पिछले एक साल में देखा जाए तो गिरावट है इक्कीस परसेंट के लगभग और पाँच साल में देखा जाए तो तीन परसेंट की गिरावट है। इस बीच जो स्टॉक है पेनी स्टॉक हुआ करता था सत्ताईस मार्च दो हज़ार बीस के आसपास जब कोविड आया था वहाँ पे, इसी एक दौरान था, इसी इसी बीच यहाँ पे खरीदा हुआ था अंबानी ने इसको एन सी एल टी से और यहाँ पे उसके बाद बहुत सारी चीज़ें पॉजिटिव लोगों को लगा कि नहीं अडानी अंबानी के हाथ में आया हुआ है तो चीज़ें ठीक होंगे, बट यहाँ पे वो, वो जो खबरें थे उस हिसाब से होता हुआ नजर आया स्टॉक में और भी बुरे दिन आए और ये गिरते हुए गिरते हुए काफ़ी मतलब टूटा हुआ है, काफ़ी ये गिरा, काफ़ी गिरावट देखने को मिली और लगभग ये पेनी स्टॉक बन करके रह गया। वीडियो में हम जानेंगे कि आज जो तेज़ी है कि ये तेज़ी की वजह क्या है। तो भैया ये तेज़ी की वजह मैं आपको बताता हूँ, ये वॉल्यूम्स छियालीस करोड़ के वॉल्यूम से इंट्राडे में ट्रेड होते हुए देखें, जो बड़ी वॉल्यूम है। और जो ते, तेज़ी की मेन वजह है ना, ये वॉल्यूम ही है। वॉल्यूम की वजह से यहाँ पे तेज़ी देखने को मिला है। और अगर आगे मैं वीडियो में बात करूँ according to money control user, तो मनी कंट्रोल यूज़र भी यहाँ पे खरीदारी की राय दे रहे हैं आपको और हमारी क्या राय है वो भी हम वीडियो में बात करेंगे। दस परसेंट के जो सौ में से सौ परसेंट आपको खरीदारी की राय दे रहे हैं जो मनी कंट्रोल के यूज़र है। और हमारी क्या राय है भैया, देखिए हमारी जो राय है वो भी है कि हम अभी लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से ये कंपनी अच्छी नहीं है। लॉन्ग टर्म फाइनेंस कुछ इसमें कुछ अंदर में है ही नहीं, बस ये कह सकते हैं वॉल्यूम्स है, ऑपरेटर एक्टिव स्टॉक है। अगर ये थोड़े मोड़े तेजी देखने को मिल रहे हैं तो हाँ आप इसमें रिस्क ले सकते हैं, स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप इससे दूर रहो, तेजी है तो उसका फ़ायदा उठाओ और रिस्क तो लेना ही पड़ेगा। मार्केट में विदाउट रिस्क कुछ भी नहीं होता है, तो रिस्क आपको लेना पड़ेगा। और ये जो सबसे पहले मैं आपको ये बता समझाने का जो प्रयास कर रहा हूँ, जो देखिए जिसको इसकी मीटिंग जो न्यूज़ है जो डेटेड है, ऑडिटेड रिजल्ट उन्नीस अप्रैल को यहाँ पे आई थी। डिविडेंड की मैं बात करूँ तो लास्ट दो हज़ार तेरह में डिविडेंड पे किया था और अभी दो हज़ार तेरह के बाद दस साल से डिविडेंड पे नहीं किया और मुझे नहीं लगता आने वाले टाइम में ये पे कर पाएगा। एन सी एल टी से कंपनीज को इसको एक्वायर किया गया था अंबानी के द्वारा और अंबानी ने इस कंपनी को यूज़ किया अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, टेक्सटाइल को बढ़ाने के लिए, जो उसने टेक्सटाइल में अलग जो कंपनीज है रिलायंस ग्रुप की, उसको बढ़ाने के लिए यहाँ पर किया गया है। और एक्चुअली मैं यह बात करूँ कि ये इतना ख़राब हो गया था इसके दिन कि ये डीलिस्ट होने वाला आ गया था, लेकिन डीलिस्ट ये इतना आसानी से नहीं होगा। अगर आप इसको खरीदे हो तो एक लॉक इन पीरियड होता है लगभग दो से तीन साल का, तीन साल के बाद ही आप इसको डीलिस्ट करा सकते हो। तो आने वाले दिनों में डीलिस्ट होते हुए भी आपको ये दिख सकती है, क्योंकि जो फाइनेंशियल्स है उसके अच्छे नहीं है। फाइनेंशियल की मैं अगर बात करूँ तो क्वार्टरली अगर मैं देखूँ इसका, तो क्वार्टरली जो है रेवेन्यूज डिक्लाइन होते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे दो हज़ार दो हज़ार ग्यारह करोड़ का इनका रेवेन्यू था मार्च दो हज़ार मार्च में दो हज़ार इक्कीस में, माफ़ कीजिएगा मार्च दो हज़ार बाईस में, एक साल पहले, वहाँ से गिर रहे हैं रेवेन्यूज। और अभी मार्च दो हज़ार तेईस में ना पंद्रह सौ बासठ करोड़ का हुआ। प्रॉफिट की अगर मैं बात करूँ क्वार्टरली, तो देखिए प्रॉफिट से दूर दूर तक कंपनी का कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पे रिकॉर्ड पे रिकॉर्डेड का नया रिकॉर्ड बना रही है, ये लॉसेस के रिकॉर्ड बना रही है। तो ये सारी चीज़ें कंपनी में फंडामेंटली ज़्यादा दिन तक टिक नहीं पाएगी। कब तक ये टिकेगी, ऑपरेटर कब तक संभाल के रखेंगे इसको? तो देखिए दो सौ अंठानवे करोड़ का इनका लॉस था मार्च के क्वार्टर में। और अगर मैं ये ईयरली देखूं तो ईयरली भी इनके काफ़ी ज़्यादा लॉसेस थे, हालांकि लॉसेस कम हुए हैं, ये बड़ा साइन है। मार्च दो हज़ार इक्कीस में छप्पन सौ तिहत्तर करोड़ का लॉस हुआ था, उसके बाद दो हज़ार बाईस में दो सौ नौ करोड़ का और फिर से दो हज़ार तेईस में आठ सौ अस्सी करोड़ का। रेवेन्यूज़ भी यहाँ पे देखा जाए तो रेवेन्यूज़ बढ़े हैं, बट अगर मैं ओवर रिजल्ट देखिएगा तो दो हज़ार बाईस का तो रिजल्ट जो है वो पिछले कुछ क्वार्टर के मुकाबले सही है। अब इसका पीछे रीज़न क्या है? इसका पीछे रीज़न ये है कि जो बांग्लादेश लॉकडाउन में था और चाइना भी लॉकडाउन में था, तो जो डिमांड आ रही थी, डिमांड वो डिमांड कहीं ना कहीं इंडिया पूरा करते हुए दिखाई दे रहा था, तो डिमांड बढ़ रही थी। और अभी क्या हुआ, दो हज़ार तेईस में लॉकडाउन खुल गया, तो यहाँ पे आपका चाइना भी लॉकडाउन से खुल गया और बांग्लादेश भी खुल गया, तो वो जो है डिमांड कहीं ना कहीं वो पूरा होते हुए नज़र आ रही है। और डिमांड में इंडिया के मुकाबले जो दो हज़ार बाईस के मुकाबले दो हज़ार तेईस में डिमांड श्रिंक होते हुए दिखाई दे रहा है। तो इसके चक्कर में इनके जो रिजल्ट है वो कुछ ख़राब होते हुए दिखाई दिए हैं दो हज़ार तेईस में। और अगर मैं आगे बाकी कंपनीज़ की मैं बात करूँ जो ओवरव्यू है इसका, सो यहाँ पे आप देखेंगे इसका पी रेशियो माइनस में है।
और sector P fifty nine sixty rupees के आसपास है। वैल्यूएशन के हिसाब से सस्ता कह सकते हैं इसको, बट सस्ता क्या कहेंगे, अगर कंपनी में कुछ दम रहेगी तब ना, कंपनी नंबर्स दिखाती, प्रॉफिट दिखाती, उसके बाद यहाँ पे उसको हम जज करते हैं और वो एक बहुत ही अच्छा साइन होता। क्योंकि मार्केट में ऐसी बहुत सारी कंपनियाँ जो हम फंडामेंटली बेसिस पे उसको एनालाइज करते हैं और उसमें अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं। बाकी इसमें तो दूर दूर तक वैसा कुछ एनालिसिस देखने को नहीं मिल रहा और इसी वजह से टिकट टाइप के भी एनालिस्ट है वो ऐसे कंपनीज ऐसे स्टॉक्स में एनालिस्ट देने से बचते हैं और यहाँ पे कोई भी एनालिस्ट आपको कुछ भी करने की राय नहीं दे रहा है। और जहां तक मैं शेयर पैटर्न होल्डिंग की बात करूं, क्यों कहीं क्योंकि कहीं ना कहीं कंपनी में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है share pattern holding. So guys यहाँ पे सबसे पहले पचहत्तर परसेंट जो वो प्रमोटर होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड कुछ नहीं यहाँ पे zero point zero zero, other domestic institution zero point three five percent. Foreign institutions की बात करें तो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस बीते कुछ दिनों में two point zero seven percent पे है, लेकिन इन्होंने अपनी हिस्सेदारी जो बढ़ा रहे हैं लगातार। दो हज़ार दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में one point four five percent का था, उसके बाद वन पॉइंट सेवन जीरो हुआ, फिर वन पॉइंट नाइन एट हुआ, उसके बाद वन पॉइंट नाइन फोर, फिर टू पॉइंट जीरो टू और टू पॉइंट जीरो सेवन। और रिटेल और अदर की बात करें तो रिटेल भी sixty twenty two point fifty eight percent मिला करके दोनों, जिसमें रिटेल बंदे केवल sixteen point seventy six percent की एक स्ट्रॉन्ग होल्डिंग लेकर के बैठे हुए, बड़ी क्वांटिटी में रिटेल। और अदर पार्टीज भी यहाँ पे फाइव पॉइंट एट टू। तो शेयर्स जो है मार्केट में काफ़ी क्वांटिटी में वो आज देखने को भी मिला, वॉल्यूम्स काफ़ी ज़्यादा ट्रेड होते हुए दिखाई दिए, जिसकी वजह से यहाँ पे बड़ी भूचाल भी आई, बड़ी तेज़ी आई और अभी ये तेज़ी रह सकती है आगे दिनों के लिए, ठीक है। और जहाँ तक लोगों का लोगों का जो मानना है, लोग जो सोचते हैं कि ये कंपनी अंबानी के ने खरीदा हुआ है तो यहाँ पे मूव आएगी, बट अगर मैं बीते कुछ दिनों के बाद बताऊँ कि अंबानी ने केवल एक कंपनी एक्वायर नहीं किया जो टेक्सटाइल फील्ड की है, बट ऐसे बहुत सारे मीडिया कंपनी है और भी डिफरेंट सेक्टर्स की कंपनी है। अंबानी ने उसको एक्वायर भले किया लेकिन उसको बढ़ाया नहीं। हाँ, उस कंपनी को यूज़ किया अपनी ग्रुप की कंपनियों को बड़ा करने के लिए। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है, टी वी कंपनी है, न्यूज़ मीडिया है, इंटरटेनमेंट वाली है, अल्ट बालाजी को खरीदा है उन्होंने, लेकिन आपको जो अल्ट बालाजी के बहुत सारे कॉन्टेंट है जो वहाँ पे पेड में देखने को मिलते हैं वो आपको जियो सिनेमा पे फ्री में देखने को मिलेंगे। अभी तो जियो सिनेमा फ्री ही है। तो ऐसे ही बहुत सारे, अभी अंबानी को लेकर के सोचिए मत, जो लोग होते हैं रिटेल बंदे होते हैं वो सोचते हैं कि बड़ा प्लेयर आ गया इसके साथ बड़ा होगा। जो रिटेल बंदे होते हैं इमोशन के साथ चलते हैं और जो बड़े प्लेयर होते हैं वो मैथ के साथ चलते हैं, उनको समझ में आता है कि मुझे क्या से करना है और क्या नहीं करना है। तो ये बिल्कुल भी मत देखिए। हाँ, अगर आगे इनके रेवेन्यूज जो डिक्लाइन हो रहे हैं वो अगर बढ़ते हैं, डिक्लाइन नहीं होते हैं, प्रॉफिट इनके लॉसेस है वो धीरे धीरे छोटे प्रॉफिट में कन्वर्ट होते हैं, तो ये लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल आप देख सकते हैं। आने वाले कुछ क्वार्टर्स ध्यान में रखने होंगे और फ्यूचर की बातें अभी नहीं की जा सकती। फ्यूचर में अगर कंपनी अच्छा करेगी तो डेफिनेटली हम उस पर भी बात करेंगे और उसमें भी हम इन्वेस्टमेंट का मौका देखेंगे। और अभी बीच में जो बहुत सारे न्यूज़ और र्यूमर्स चल रहे थे कि ये डी लिस्ट हो जाएगी, डी लिस्ट हो जाएगी, अगर डी लिस्ट होती है तो ये बड़ी बात होगी, इसके बारे में भी फ्यूचर में हम डिस्कस करेंगे कि क्या होता है।
सो, अगर आप अभी इसको खरीदना चाहते हैं तो स्विंग टर्म ट्रेडिंग के हिसाब से शॉर्ट टर्म के लिए बाइंग कर सकते हो। लॉन्ग टर्म के प्रोस्पेक्टिव के हिसाब से अभी इसमें बिजनेस कुछ नहीं दिख रहा है। लॉन्ग टर्म में ये नहीं कह सकते हो कि आप मैं खरीद लेता हूँ और खरीद के भूल जाता हूँ, तो ये दूर दूर तक चीज़ें अच्छी वे में नहीं ली जाएगी। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पे नए हैं तो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को तो आप देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, बट आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।